हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका MP jail prahari का paper हुआ है दूसरी शिफ्ट का। दोस्तों काफ़ी आसान पेपर आ गया है, जैसे हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन की तरफ पहुंच जाओगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ से आपको दस से बारह सवाल, दस से तेरह या दस से बारह सवाल आपके कल के पेपर में रिपीट करने वाले हैं। हंड्रेड परसेंट रियल सवाल लेकर आया हूँ, जो भी मुझे बच्चों ने बताए हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देख लेते हैं गाइस क्या क्या सवाल पूछे गए हैं, एक एक सवाल को देख लेते हैं बढ़िया से। तो दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप लोग ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो तो दोस्तों ये चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों दो ऑप्शन होते हैं, एक ऑल का होता है, एक पर्सनल का होता है। आप लोग ऑल कर लोगे ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइज एक एक सवाल को देख लेते हैं, जो भी आपके सवाल पूछे गए। ये हमारा चैनल है एग्जामेटिक स्टडी, जो कि ट्रिक के लिए बहुत बेहतरीन चैनल है। देख लेते गाइज क्या क्या सवाल पूछे गए हैं आपके। दोस्तों पहला सवाल आपका पूछा गया, मध्य प्रदेश में, यहाँ पे बीच में डैश है, अभयारण्य को उन गतिविधियों को प्रतिबंधित करने के लिए एक पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है जो स्थानीय वनस्पति और जीवों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर किसके साथ चला जाएगा? राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य। बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर था। जो बच्चे बी ऑप्शन मार के आए उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया। जो भी मुझे बच्चों ने बताया हंड्रेड परसेंट रियल सवाल लेकर आया हूँ। वीडियो को पूरा देखना है और लाइक करके जरूर जाना है। देख लेते गाइस क्या क्या सवाल और पूछे गए। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, मध्य प्रदेश को बड़े राज्यों की श्रेणी में पोषण अभियान के समग्र कार्यान्वयन के लिए देश में कौन सा स्थान मिला है? तो दोस्तों देश में इनको मिला है तीसरा स्थान, थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल क्या पूछा गया, और सवाल देख लेते हैं। एक सवाल आपके पेपर में यह भी पूछा गया, डैश शहर को साफ करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो दोस्तों ये बना है, इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा इंदौर। इंदौर आपका देश का, देश को या शहर को साफ करने वाला पहला राज्य बन गया है। इंदौर आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो बच्चे ए ऑप्शन मार के आए उनका करेक्ट आंसर हो गया। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया।
तो दोस्तों एक सवाल ये भी आपका पूछा गया, मध्य प्रदेश सरकार ने राम वन गमन पथ परियोजना के लिए निर्माण परियोजना के निर्माण के लिए एक ट्रस्ट बनाने की मंजूरी दी है। तो दोस्तों ये कहाँ से कहाँ तक निर्माण का प्रस्ताव किया गया? तो दोस्तों ये किया गया चित्रकूट से लेकर अमरकंटक तक, यानी सवाल का राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, उपयुक्त दोनों आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों चित्रकूट से लेकर अमरकंटक तक निर्माण का प्रस्ताव किया गया है। देख लेते गाइस अगला बेहतरीन सवाल। वीडियो को लाइक करके जरूर जाना दोस्तों। पल पल की अपडेट के लिए एमपी जो jail prahari ka paper है, पल पल की खबर के लिए दोस्तों ये चैनल आपके लिए बेस्ट रहेगा। विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 25 अप्रैल को। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जीवन शक्ति परियोजना नामक एक योजना लॉन्च की है? तो दोस्तों किसने की है? मध्य प्रदेश। एमपी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों एमपी को आपका टाइगर स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल ये भी आपका बेहतरीन पूछा गया, संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी प्रतिनिधि हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये किया गया है टी एस त्रिमूर्ति को, संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशन। तो राइट आंसर हो जाएगा टी एस त्रिमूर्ति। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल। एक सवाल दोस्तों ये भी आपका पूछा गया, हाल ही में किस देश को 2021 विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी दी गई है? तो दोस्तों ये दी गई है सर्बिया। सर्बिया इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला बेहतरीन सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 1 मई। 1 मई आपका राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला इंपॉर्टेंट सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, नागौर मेला भारत के किस राज्य में आयोजित होता है? तो दोस्तों ये होता है राजस्थान में। देख लेते गाइस अगला सवाल। ये पूछा गया, आईसीसी द्वारा ताजा टेस्ट रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो दोस्तों भारत को मिला है तीसरा स्थान। बढ़ लेते गाइस अगले सवाल पर। दोस्तों 100% रियल सवाल है, वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया आप 100% आप लोग सिलेक्शन की तरफ पहुंच जाओगे। ये चैनल दोस्तों ट्रिक के लिए बहुत बेहतरीन चैनल है। एक सवाल ये भी पूछा गया, गीता रहस्य नामक प्रसिद्ध पुस्तक की रचना किसने की? ये की बाल गंगाधर तिलक ने। बढ़ लेते गाइस आगे।
दोस्तों ये सवाल आपका गणित का पूछा गया, इसको मैं बता रहा हूँ, थोड़ा आपको ट्रिकी वे से बता रहा हूँ। ए को विभाजित मतलब इसमें ए को विभाजित माना गया, सी को घटाना, डी को जोड़ना और बी को गुणा करना। तो दोस्तों इसी के हिसाब से फॉर्मूला लगाकर देख लेते हैं। ए का मतलब है विभाजित करना यानी पंद्रह, ए का मतलब है विभाजित यानी भाग, तो तीन से भाग हो जाएगा। फिर आगे क्या है, डी का मतलब है जोड़ना, जोड़ दिया, चलो। आगे चौबीस है, सी का मतलब क्या है, घटाना, घटा दिया। आगे बारह है, बी का मतलब क्या है, गुणा, बी का मतलब क्या है, गुणा, लो गुणा भी कर दिया और दो की गुणा हो गई। तो दोस्तों यहाँ पर क्या आएगा, तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, पाँच चौबीस, बारह दूनी चौबीस। तो दोस्तों ये कट जाएगा, इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा पाँच। अगर आप इस सवाल को इस तरीके से करके आते हैं डेफिनेटली आपका राइट आंसर पाँच आ जाता। बढ़ लेते गाइस अगले सवाल की तरफ। एक सवाल आपका ये गणित का एक और पूछा गया, आगे रीजनिंग के भी सवाल है। यदि किसी वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात दस अनुपात ग्यारह है तो दोस्तों लाभ प्रतिशत क्या होगा। तो दोस्तों इस बात से क्या पता चला, यह आपका क्या है, आपका क्रय मूल्य इसमें है दस, विक्रय मूल्य है ग्यारह। तो दोस्तों इस बात से क्या पता चला, कोई चीज़ दस की खरीदी ग्यारह की बेची, कितने का लाभ हुआ, एक रुपये का, कितने के ऊपर, दस के ऊपर, गुणा कर देंगे सौ की, जीरो से जीरो कट जाएगा, दस परसेंट इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। बढ़ लेते ये आपका प्रॉफिट हो जाएगा, ये आपका प्रॉफिट परसेंटेज आ जाएगा। बढ़ लेते गाइस अगले सवाल पर। ये सवाल आपका रीजनिंग का दोबारा फिर रिपीट कर गया। इस सवाल को कैसे करेंगे दोस्तों, यहाँ पर क्या है, जी एच का कोड दिया गया है सात और आठ, पूछ रहा है कि ये किसका कोड होगा। तो दोस्तों जो आंसर आएगा मैं यहाँ पर रख देता हूँ, नीचे लग रख देता हूँ अठारह और उन्नीस। अठारह किसका कोड होता है, आर का, उन्नीस किसका कोड होता है, एस का। यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप इस सवाल को इस तरीके से करते हैं आपका राइट आंसर आ जाता आर एस। बढ़ लेते गाइस आगे। तो दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये चैनल को गणित और रीजनिंग के ट्रिक के लिए ये चैनल आपके लिए बेस्ट रहेगा। लाल कलर का बटन दबाकर नीचे जो नीचे की तरफ बटन होता है इसको सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ऑल कर लेंगे ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। दोस्तों जो भी सवाल मुझे बच्चों ने बताए थे मैंने आपको हंड्रेड परसेंट रियल सवाल बता दिए हैं और कल की वीडियो में भी मिलेंगे। अगले पेपर के लिए आपको good luck. Thank you so much.